Hello and Welcome to my YouTube Channel तो दोस्तो आज की इस वीडियो में मैं आपको सिखाऊँगा कि आप अपने YouTube वीडियो में आई बटन या कार्ट्स के से इंसेट कर सकते हैं या एट कर सकते हैं आज की इस वीडियो में हम आपको मोबाइल के जरी किसी भी YouTube वीडियो में कार्ट्स या आई बटन एट करना सिखाएंगे So let's begin to our video और सबसे पहले आपने अपना Chrome ब्रोजर उपन करना है और उसके बाद यहां से आपने टॉप के थ्री डॉट्स में जाना है यहां पे और उसके बाद यहां से आपने Desktop Site को Enable करना है यहां से यहां पे आप देख सकती है Desktop Site Enable हो चुका है और उसके बाद यहां से आपने Search Bar में टाइप करना है यहां पे आप देख सकती है Studio.youtube.com आपने Spelling का खयाल रखना है Otherwise यह ट्रिक काम नहीं करेंगे और उसके बाद यहां से आपने इसको Search करना है तो दोस्तो इस तरह आपके Mobile में आपका YouTube चैनल Laptop या PC में जिस तरह खुलते हैं उस तरह खुल जाएंगे यहां पे आप देख सकते हैं और उसके बाद यहां से आपने जाना है अपने Contents में यानि वीडियोस में आपने यहां पे जाना है नाव उसके बाद यहां से आपने जिस वीडियो में I Button या Cards 8 करना है उसको Open कीजिए यहां से मैं First वाली वीडियो को Open करता हूँ और उसके बाद यहां आप Right Side पे सबसे नीचे देख सकते हैं Cards का Option है इसमें जाना है तो यहां पे आपके Mobile में कुछ इस तरह से Interface खुलेंगे और उसके बाद यहां आप Left Side में देख सकते हैं यहां से आप I Button में कोई वीडियो एड़ कर सकते हैं कोई Playlist एड़ कर सकते हैं या कोई Channel को एड़ कर सकते हैं उससे नीचे आप देख सकते हैं Link Option है यहां पे मेरा अभी यह Channel Monetize नहीं है इसलिए यहां पे Link Option Enable नहीं है अगर आपका Channel Monetize है तो आपको यह Enable नजर आएंगे यहां पे हम Cards में कोई वीडियो एड़ करेंगे उसके लिए आपने जहां पे इस वीडियो के आई बटन में अपना वीडियो एड़ करना है आप इस बार को वहां पे ले जाएए यहां पे आप देख सकते हैं ना उसके बाद यहां से आपने वीडियो में जाना है यहां first option पे आप देख सकते हैं और उसके बाद आपने जिस वेडियो को I button में add करना है उस पे click करेंगे यहां से मैं second वाली वेडियो को open करता हूँ तो दोस्तों यहां पे आप देख सकते हैं यहां पे यह add हो चुका है और यहां से मैं इस बार को थोड़ा सा पीछे करता हूँ और उसके बाद यहां से मैं यह वेडियो प्ले करता हूँ और यहां से आप इस वेडियो के right के top पे I button का option नोट कीजिए तो यहां के आप देख सकते हैं दोस्तो इस तर करके आप यह अपने mobile के जरी अपने किसी भी YouTube वेडियो में cards या I button को option add कर सकते हैं तो यह थी आज की वेडियो उमीद करते हैं यह वेडियो आपको पसंद आई होगी और अगर आपको इस तर के मजीद वेडियो चाहिए तो आप मुझे comment में लिख सकते हैं Thank you, best of love